नमस्कार, जय श्री होम्यो के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज स्तनपायी पशुओं की बीमारी थनैल, इस विषय पर बातचीत करेंगे और जानकारी लेंगे कि कौन-कौन सी दवाइयाँ दवाइयाँ इसमें कारगर सिद्ध होती हैं। स्तनपायी पशु जैसे गाय, भैंस, बकरी इत्यादि दुधारू पशुओं को प्रायः थन में सूजन, दूध का खराब होना, दूध में विजातीय गंध आ जाना, थन का लाल होना, थन छूने नहीं देना, थन का गर्म रहना, दूध दूहने में लतार मारना इत्यादि लक्षण देखने में आते हैं। खासकर ऐसे पशु जो बच्चा दे चुके हैं अथवा देने वाले हैं उनके लिए। तो एक रूब्रिक लेते हैं जो रेपर्टरी के चेस्ट कॉलम में है, चैप्टर में है और उसमें है इन्फ्लामेशन आफ्टर डिलीवरी और ड्यूरिंग डिलीवरी। तो डिलीवरी आफ्टर में arnica, belladonna, bryonia, calcarea carb, carbo animalis, carbo veg, conium, graphites, mercurius, phosphorus, pulsatilla, silicea और सल्फर, इतनी दवाइयाँ हैं। परंतु डिलीवरी ड्यूरिंग इसमें सिर्फ और सिर्फ बेलाडोना है।
कहने का तात्पर्य कि अगर इन्फ्लामेशन जो स्तन में है और अगर वह डिलीवरी के ड्यूरिंग में, यानी उस काल में जिस समय डिलीवरी हुआ है या होने वाला है, उस पीरियड में अगर उसके स्तन में सूजन आ जाता है तो बेलाडोना उसकी एकमात्र दवा होगी। परंतु आफ्टर then अगर सूजन हो रहा है तो हम विचार करेंगे सबसे पहले आर्निका पर। आर्निका पर विचार करते हैं, खासकर ऐसे पशु जिनको बैठते समय थन में प्रायः चोट लग जाया करती है, जैसे उनके बैठने के स्थान में सोलिंग किया हुआ है, ईंट है या कुछ ऐसे कड़े पदार्थ हैं जिससे जब जानवर बैठता है उस जगह पे तो उसके थन में चोट लग गई। अब वह थन को छूने नहीं दे रहा है। गायें हैं तो उसको जब आप छूने के लिए हाथ आगे बढ़ाएंगे तो वो भाग जाती हैं। ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति में हम रूब्रिक लेते हैं ailment from injury, accident, mental symptom, approached by person aversion to, touched aversion to be, chest inflammation mamma and chest inflammation mamma and nipple. और इसमें एकमात्र दवा बनती है आर्निका मोंटेना, चूँकि वो छूने नहीं देती। अप्रोचिंग फियर आर्निका का बड़ा मजबूत है और ख़ास करके एलिमेंट फ्रॉम इंजूरी में। दूसरी दवा है बेलाडोना। बेलाडोना की जो रोगनी है वो चारा नहीं खाती, थन छूने नहीं देती, थन और निप्पल दोनों में सूजन रहता है। इसमें ईटिंग रिफ्यूज टू ईट बड़ा प्रमुख है, क्योंकि जब भी चारा देते हैं पशुओं को तो वह चारा नहीं खाती जब उसके थनैल की बीमारी हुई होती है। सेंसिटिव टच touch aversion to be, chest inflammation in mamma and chest inflammation mamma nipple, खास करके ड्यूरिंग डिलीवरी तो ये दवा कारगर ज़्यादा है। अब आते हैं ब्रायोनिया को लेते हैं। जब थन भारी हो, खास करके दुधारू पशु जो ज़्यादा दूध देती हैं, उनका थन ज़्यादा भारी हो जाता है, उसमें दर्द होता है, साथ ही छूने नहीं देती, थन की ओर हाथ बढ़ाने से भागती है, तो ब्रायोनिया अच्छी दवा होगी। ब्रायोनिया को अपने क्लिनिक में ज़्यादातर मैं प्रयोग करता हूँ और सफलता भी अच्छी मिलती है। इसके लिए approached by person aversion to, touched aversion to be being, chest inflammation mamma, chest inflammation mamma in nipple and chest pain mamma heavy, and जब उसको सहारा दिया जाता है तो बड़ा आराम मिलता है ब्रायोनिया के पेशेंट को। अब एक और अच्छी दवा है थनैल के लिए, वो है फाइटोलेका डिकेंड्रा। इसमें ये देखने को मिलता है कि history of personal history mamma of incurrent inflammation, खासकर ऐसे पशुओं का जो बार-बार आवर्ती रूप से जिन्हें थनैल की शिकायत रहती है और दर्द भी रहता है, निप्पल में भी और पूरे ममा में भी, तो इसके लिए फाइटोलेका एक अच्छी दवा है जिसे इसका इतिहास रहा हो। अब एक बहुत पूर्ण महत्वपूर्ण दवा है, वो है साइलिसिया।
जिसमें sensitive to touch, touch diversion to, inflammation mamma, delivery after, chest inflammation mamma, nursing mother in, ये एक इम्पोर्टेंट बात है। In nursing mother, nursing mother का मतलब वह माताएं जो बच्चे को दूधपान कराती हैं उनके लिए, खास करके बच्चों के द्वारा जब चोटिल हो जाती हैं तो ऐसे हालात में साइलिसिया एक अच्छी दवा साबित होती है। और इसी प्रकार से हम अन्य दवाओं का भी अंतर निकालते हैं। धन्यवाद।